अरिसीबीश देवरिया चनपत के गौरी बाजार थाना परिसर में आज प्रभारी निरुक्षिया कानिल पांडे और शेत्रादिकारी अंबिका प्रसाद द्वारा मिशन शक्ती फेस थी के अंतरगत महिलाओं के साथ समयलन करते हुए महिला सुरक्षा, सम्मान और स्वालंबन के संबंद में चुर्चा करते हुए उन्होंने नमबर जारी किये हैं बता दे चले 190, 108 और 112 के संबंद में जानकारी दी गई साथी आपको बता दे चले साइबर अपराद से बचाव के लिए अपनी फेस्बुक, ट्विचर और इंस्टाग्राम आइडी पर हमेशा दोरी सुरक्षा प्रणाली का उप्योग किया जाना चाहिए साथी उन्होंने इभी बताया कि अपने अकाउंट को लॉग करके रखना चाहिए जिससे कोई भी साइबर अपरादी आपके अकाउंट डिटेल्स के माधिम से आपकी बारे में जवानकारी कत्रुद करते हुए साइबर अपराद ना कर सके आज का कारी करम महिला ससक्ती करण के अधार पर गया था और बना है हमारी महिलाओं को यही संदेश मिल रहा है और होना चाहिए कि अपने कानून नियम सक्ती के लिए जागरुक हो और जागरुक हो रही है और जो हम लोगों का हक हिसा नियम कानून चुछ और दुरुस्त बन रहा है उसका लाब जन जन महिलाओं को मिले और सभी लोगों का स्वरक्षा, धन, जन, अपने अधिकार का मतलब हम लोगों को सक्ति मिले काफी भाइभीत भी है, उनको ये डर सता रहा है कि कहीं उनका गाउं नदी में कटकर विलीन ना हो जाए चेत्र का ये पूरा मामला है, तादर दस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जोहाँ पर गौरा और राप्ती नदियां बहते हैं, ये दोनों इन नदियां इस समय काफी उफ़ान पर चल रहे हैं तो वहीं गाउं और बांधों पर लगातार दबाफ बना हुआ है और ऐसे में लोग काफी डरे सहमे हैं रात रात बर लोग जाकर रखवाली कर रहे हैं इसी बीच गौरा नदिया के किनारे बसे हुए आदा दरजन गाउं के लोग काफी डरे सहमे हैं सबसे जादा नरायनपूर सुल्तानी समेथ कई गाउं ऐसे हैं जहाँ पर लोग काफी डरे हैं और इनको ये डर सतारा है कि कई इनका गाउं कट कर नदी में विलीन ना हो जाए बता दे चलें गौरा नदी के किनारे बसे नरायनपूर गाउं का ये मामला जहाँ पर किसी तरह से गौरा नदी इस गाउं के सटे बह रही है और ऐसे में ये देखने से लगता है कि गाउं के कुछ मकान अभी भी कट कर नदी में विलीन हो जाएंगे जिसे देखकर ग्राम अब ही देख रहा है और पीछे नदी है नदी में सुधार के लिए कुछ बंदे का सुरू हुआ था लेकिन जो अभी पूर्ण रूप से नहीं के बराबर है और ये यहां पे कभी भी वह तोड़ करके गाउं के अंदर पानी घुश सकता है नरायनपूर तो खत्रे में है ही है और हर साथ मेरट के सधना पूलिस के साकिव हत्यकान का खुलासा कर दिया गया है बतादें पूलिस ने इस मामले में तीन अभ्यूक्तू को गिरफतार किया और इसके साथ ही पकड़े गए तिनों अभ्यूक्तू सगे भाई बताय जा रहे हैं पूलिस ने तीनों से आला कतल भी परामत कर लिया तो वहीं पाकाइदा एस पी देहात नहीं पूलिस लाइन में प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए इस घटना का खुलासा किया है यह तीनों ही लोग सगे भाई हैं और सधना पूलिस के तीनों को साहिब हत्यकान में गिरफतार कर लिया गया है आपको बत करते हुए आज एक बड़ा खुडा सकिया है एस पी देहात केशफ कुमार ने कहा है कि मृतक साकिब की दोस्ती अव्युक्त तालिब से थी और साकिब का तालिब के घर आना जाना था इसे भी साकिब के समन तालिब के भाई बिलाल और भोला की पतनी के साथ हो गया जिसके एक दिन अव्युक्त तालिब ने साकिब को अपने भाबी के साथ अपत्ति जुनक स्थिती में देख लिया इसके बाद आर ओपी ने अपने भाई बिलाल को ये मूआमला बताया जिस पर बिलाल ने अपने भाई तालिब और आजम के साथ यहत्या कार्ण की साज शच्रच जिनके नाम दिलाल उर्थ भोला है दूसरे का नाम तालिब है और तीसरे का नाम अजीन है ये तीनों भाई हैं इनके दोरा मिलके ये घटना कारित की गई है जो घटना का मोटिव है उस वो इस तरह का है कि जो मिर्तक था साकिब वो तालिब का दोस्त था उसके कारण ही उसका घर पे आना जाना था घर पे आने जाने के कारण जो इसका बड़ा भाई है बिलाल उसकी वाइब सबस्सम है उसके साथ इसके रिष्टे अवैड संबंद बन गया थे जिसका पता तालिब को चला पता चलने के बाद इसने ये बात अपने बड़े भाई को बताई जिसके बाद फरिवार के सभी लोगों ने मिलके स्टाडियंटर किया पॉंस्पिरेशी की कि इसकी इ एक तरह आरा नियूस